हाँ, उत्तरी गोवा को किया कृतकृत्य, वाणी में है उनकी अमृत, प्रेरणा से पूर्ण जीवन, ईश्वरी कार्य को तुरी जीवन। श्री दत्त पद्मनाभ पीठाधीश्वर स्वामी ब्रह्मानंद गुरुवर, आप कृपया मंच पर आकर अपने आशीर्वचन से हमको अनुग्रहित करें।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वंदे जगद्गुरुम्। आज गीता भक्ति महोत्सव यहाँ संत ज्ञानेश्वर महाराज जी के ये पवित्र भूमि पर हमें सौभाग्य से शंकरम शंकराचार्यम जगद्गुरु भगवत पाद आचार्य चरण को विनम्र अभिवादन करते हुए यहाँ उपस्थित जिनका अमृत महोत्सव और गीता भक्ति महोत्सव यहाँ पूजनीय वंदनीय, जिनको रामलला ने अपना कोष संभालने की जवाबदारी दे दी है, ऐसे हमारे गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री, ये ऐसे संत हैं कि जो सभी संतों में वंदनीय है। उनका वंदन या उनका जो श्रेष्ठत्व है वो एक काम के लिए है। ऐसा कहा जा, कह, कहते हैं हम कि नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रम हि विद्यते। जिनके पास ज्ञान है, जो ज्ञानेश्वर की परंपरा आगे ले जा रहे हैं, ऐसे हमारे गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री के इस उत्सव में हम सब सम्मिलित हुए हैं। यहाँ उपस्थित सारे संतों के चरणों में वंदन करते हैं और गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री के आज जन्मोत्सव में हम गोवा से यानी गोमंतक भूमि से, आचार्य चरण ने गोमंतक भूमि कहा, तो गोमंतक भूमि गौ प्रदेश है, वहां से हम यहाँ उपस्थित हुए हैं। मुझे लगता है कि आज हम सब लोगों को यही मैसेज, भारत देश में ज्ञान को, श्रुति यानी वेदों की परंपरा को आगे ले जाने का आशीर्वाद हमारे गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री को दिया। तो इसी कारण हम मानते हैं कि रामलला ने जो कोष संभालने की जवाबदारी गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री को दी है, वो कोष यानी वो ऐसा धन है, वो ऐसा कोष है जो कोष बच्चों को हमें जरूर देना चाहिए, और वो कोष है ज्ञान कोष। और कांची से आइए हमारे, जिनकी पावन सन्निधि में हम यहाँ सब ये उत्सव मना रहे हैं, तो उनका आशीर्वाद भी हमें यही है कि हमें वेदों की रक्षा करनी है, हमें अपनी परंपरा की रक्षा करनी है, और यही काम हमारे गोविंद देव गिरी जी महाराज, जिन्होंने इतनी सारी वेद पाठशालाओं की श्रृंखला चलाई है, और यही हमारे लिए सबसे बड़ा कोष है। प्रभु राम जी, राम लला को भी यही कोष संभालना है और यही जिम्मेदारी गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री को राम लला ने दे दी है। तो और यही परंपरा हम चलाते हुए आज के इस उत्सव में हम यही कहना चाहते हैं कि ऐसे संत जिनका हम यहाँ जन्मोत्सव आज मना रहे हैं, वो ऐसे संत हैं जो भगवान में, भगवान के लाडले हैं। और आ, हमारे आ, देश के पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी को जब रामलला की प्रतिष्ठापना हो रही थी, महाराज जी ने खुद गोविंद, गोविंद देव गिरी जी महाराज जी अपने उद्बोधन में कहा था कि नरेंद्र मोदी जानता राजा, वो जानता राजा है, लेकिन ये श्रीमंत योगी है। ये श्रीमंत इसलिए हैं, इनके पास ज्ञान है, ये श्री उन्होंने संभाल के रखी है। यही परंपरा आजकल हम लोग सब सनातनियों को संभालने की आवश्यकता है। आज के इस पवित्र अवसर पर हम यही भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हमारे गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री को इतनी लंबी आयु भगवान प्रदान करे कि ये जो ज्ञान की परंपरा हमें हमारे ऋषि मुनियों ने आचार्य शंकर भगवत पाद श्री चरण के सान्निध्य में हम यही संकल्प आज करें कि दुनिया में इस वेदों की जो रक्षा करेगा उसी से देश में नहीं, विदेश में नहीं, दुनिया भर शांति प्रस्तापित हो सकती है। ये संदेश, ये मंच आज सबको दे रहा है। तो विश्व शांति के लिए हमारे श्रुतियों को संभालना, श्रुतियों की सुरक्षा और उनका ज्ञान का अनुसरण करना, ये आज की हमारी जिम्मेदारी बनती है। दूसरी बात, यहाँ बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुद को सनातनी मानते हैं, तो हमें अपना सनातन धर्म जो है वो अपने घर में सुरक्षित रखना है। हमारी कुटुंब व्यवस्था सुरक्षित रखनी है। वो तभी सुरक्षित हो पाएगी जब ऐसे आचार्य चरणों का उद्बोधन, उनके आशीर्वचन हम अपने आ-, आचरण जो है वो घर में ला सकेंगे। तो संत जो हमें आशीर्वाद देने यहाँ पधारे हैं, उस संतों के चरणों में भी हम वंदन करते हुए यही बात कहना चाहते हैं कि आज गोविंद देव गिरी जी महाराज श्री के इस जन्मोत्सव में एक ऐसे संत का हम जन्मोत्सव मना रहे हैं। गर्वन्नोद्वहते न निंदति परान्नो भाषते निष्ठुरम उक्तं केन चिदप्रियं च सहते क्रोधं च नालंबते श्रुत्वा काव्यमलक्षणं परिकृतं संतिष्ठते मूकवत् दोषांचा दयते स्वयं न कुरुते एतत् सताम लक्षणम। ये सारे संतों के लक्षण हमारे गोविंद देव गिरी जी में हम देख सकते हैं। ऐसे संत का आज अमृतोत्सव हम मना रहे हैं, अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं। तो इस अवसर पर हम भगवान से प्रार्थना करते हैं, भगवान उनको लंबी आयु दे ही और उनका जो विजन है, उनका जो संकल्प है वेदों की रक्षा, ज्ञान की रक्षा, वो भी सफल संपूर्णतया से इस देश में और दुनिया में वो परिपूर्ण हो, यही कामना के साथ महाराज आचार्य चरण भगवत पाद शिवशंकर के चरणों में वंदन करते हुए इतिशम। जय सच्चिदानंद।